आज का जो हमारा टॉपिक है वो होगा डिटर्मिनेशन ऑफ डायपोल मोमेंट। आज हम डायपोल मोमेंट को निकालने की विधि जानेंगे। हालांकि मैंने पिछले वीडियो में ऑलरेडी बताया, बटन में लिंक मिल रहा है कि डायपोल मोमेंट किस प्रकार से फाइंड करते हैं, ट्रिक के बारे में वहां पर जाना था, लेकिन आज कुछ अलग अलग तीन नियमों के बारे में जानेंगे। तीन नियम कौन कौन से हैं, बारी बारी से सबके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप लोग हेडिंग लगा लेंगे determination of dipole moment, determination of dipole moment। ठीक, डायपोल मोमेंट किस प्रकार से निकालेंगे, कौन कौन से मेथड से हम डायपोल मोमेंट निकाल सकते हैं, उसके बारे में हम देख लेते हैं। जिसमें से पहला मेथड आज हम पढ़ने वाले हैं, कौन सा मेथड होगा? सबसे पहला मेथड टेम्परेचर मेथड होगा। Temperature method, temperature method. दूसरा जो होगा वो हमारा इबर्ट मेथड होगा, इबर्ट मेथड जिसे इबर्ट ने दिया था। एंड थर्ड हम पढ़ेंगे, थर्ड जैसे देखिएगा बताया वही जाता है। अब क्या क्या है, जैसे टेम्परेचर मेथड में क्या बताया जाएगा, हमारा इबर्ट मेथड में क्या बताया जाएगा, सब कुछ आपको पता होगा आज के इस लेक्चर में, क्योंकि आज के लेक्चर में हम तीन के तीनों मेथड के बारे में बात करेंगे। एंड थर्ड होगा हमारा रिफ्रैक्टिविटी मेथड। कौन सा? Refractivity, refractivity method. सबसे पहले हम चर्चा करते हैं टेम्परेचर मेथड के बारे में। आखिर ये टेम्परेचर मेथड यूज करके किस प्रकार से हम डायपोल मोमेंट निकाल पाएंगे। फिर हम देखेंगे इबर्ट मेथड, आखिर क्यों हम इबर्ट मेथड का यूज किए। टेम्परेचर मेथड हम बताएंगे अभी, टेम्परेचर मेथड सभी केस के लिए पॉसिबल नहीं था, वहां पर हमारा इबर्ट मेथड आया था। एंड फिर हम पढ़ेंगे रिफ्रैक्टिविटी मेथड। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे टेम्परेचर मेथड। चलिए बात करते हैं टेम्परेचर मेथड के बारे में। सबसे पहला हेडिंग डालेंगे टेम्परेचर मेथड, हटाएं इसको। चलिए सबसे पहले हेडिंग डालेंगे टेम्परेचर मेथड। टेम्परेचर मेथड के द्वारा इसमें देखिएगा डिबाई इक्वेशन यूज किया जाएगा, ध्यान से समझिएगा। टेम्परेचर मेथड में डिबाई इक्वेशन के द्वारा हम प्रूव करेंगे, तो लिखेंगे using Debye equation, using Debye equation. Debye equation आखिर कहता क्या है, आप लोग पढ़ चुके हो। डिबाई इक्वेशन आखिर बोलता क्या है? वो बोलता है कि अगर जो मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन है वो इंड्यूस्ड पोलराइजेशन और ओरिएंटेशन पोलराइजेशन के बराबर होता है। ठीक, इसके अनुसार डिबाई इक्वेशन के अनुसार डिबाई ने यह बताया था कि जो मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन होता है, मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन जो होता है वो is equal to molecular polarisation को आप किससे रिप्रेजेंट करते हैं, PM से आप लिख सकते हैं मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन को। ये इक्वल होता है इंड्यूस्ड पोलराइजेशन, इंड्यूस्ड पोलराइजेशन जिसे हम लिखेंगे PI लिख सकते हो, आपकी इच्छा है, प्लस कई लोग P dash से रिप्रेजेंट कर देते हैं, कई लोग PIN से रिप्रेजेंट कर देते हैं, PI से भी रिप्रेजेंट करते हैं, इंड्यूस्ड फॉर I, ठीक। ओरिएंटेशन पोलराइजेशन, ओरिएंटेशन पोलराइजेशन जिसे हम बोलेंगे P। तो यहां पर बताएंगे जो मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन होता है वो इंड्यूस्ड पोलराइजेशन और हमारा ओरिएंटेशन पोलराइजेशन के सम के इक्वल होता है। अब इन सभी को पढ़ने से पहले मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन क्या होता है, इंड्यूस्ड पोलराइजेशन क्या होता है, ओरिएंटेशन पोलराइजेशन क्या होता है, सबसे पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए पोलराइजेशन क्या होता है। पोलराइजेशन हालांकि आप क्लास 12th में पढ़ के आए हो, जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड को अप्लाई करके पॉजिटिव एंड निगेटिव चार्ज को सम डिस्टेंस पर कर पाते हैं वही हमारा होता है पोलराइजेशन। सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे पोलराइजेशन, क्योंकि जब पोलराइजेशन पता होगा तभी आप मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन जानोगे, तभी आप इंड्यूस्ड पोलराइजेशन जानोगे एंड तभी आप ओरिएंटेशन पोलराइजेशन के बारे में जान सकते हो। तो हेडिंग डालेंगे पोलराइजेशन। पोलराइजेशन पोलराइजेशन क्या होता है इसकी पहले डेफिनेशन देखेंगे। इसमें लिखेंगे the process of separation, the process of separation, separation मतलब होता है अलग अलग करना, of positive charge and negative charge, of positive and negative charge by a distance, by a distance, by a distance, ठीक, by a distance on applying electric field, on applying electric field, electric field is called polarization. Polarization मतलब समझ पाए कि नहीं? पोलराइजेशन किस प्रोसेस को कहेंगे? ऐसा प्रोसेस जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड में इलेक्ट्रिक फील्ड में बात की जा रही है, ऐसा नहीं है कि हमेशा ऐसी बात की जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड में बात की जाएगी। इलेक्ट्रिक फील्ड में कुछ डिस्टेंस पर पॉजिटिव एंड निगेटिव चार्ज रखे होते हैं, वही हमारा पोलराइजेशन कहलाता है। The process of separation of positive and negative charge, positive and negative charge को सेपरेट करने का प्रोसेस बाय डिस्टेंस, कुछ दूरी पर on applying electric field, electric field को अप्लाई करके पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज को कुछ डिस्टेंस पर प्लेस करना ही हमारा क्या कहलाता है, पोलराइजेशन। सेपरेट करना ही हमारा क्या कहलाता है, पोलराइजेशन। मतलब जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो वो पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज सेपरेट होते हैं सम डिस्टेंस, कुछ दूरी पर हो जाते हैं, वो हमारा प्रोसेस क्या कहलाता है, पोलराइजेशन कहलाता है। और इसके बारे में सब लोग जानते हो। अब हम पढ़ेंगे क्या इसके बारे में, इंड्यूस्ड पोलराइजेशन और ओरिएंटेशन पोलराइजेशन। ठीक, इंड्यूस्ड पोलराइजेशन क्या होता है? इंड्यूस्ड पोलराइजेशन, ये जो मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन लिखा गया वही है पोलराइजेशन। इंड्यूस्ड पोलराइजेशन क्या होता है, जिसे आप रिप्रेजेंट करते हो PI से, PI से। इसमें क्या होता है, इसमें समझेंगे, पहले डिफिनीशन लिखिए। इसमें कहा जा रहा है a non polar molecule, a non polar molecule, कोई नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, in which centre of gravity, in which centre of gravity, in which center of gravity of positive charge, of positive charge, positive charge coincide with center of gravity negative charge, coincide with center of gravity, gravity of negative charge, negative charge। मतलब नहीं समझ पाए, कोई बात नहीं। इसमें कोई नॉन पोलर मॉलिक्यूल होगा, पोलर मॉलिक्यूल की बात नहीं की जा रही है, नॉन पोलर मॉलिक्यूल की बात की जा रही है। इन विच, जिसमें centre of gravity of positive charge, positive charge हमारा वो निगेटिव चार्ज के सेंटर ऑफ ग्रेविटी की तरफ हो जाएगा और निगेटिव वाला पॉजिटिव की तरफ हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए, अभी हम जब एग्जाम्पल आपको समझाएंगे तो समझ में आएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे आप बता सकते हो क्या, H2O2 etcetera, H2O2, इस प्रकार से। अब इसको समझने के लिए आपको समझना क्या होगा, कुछ डायग्राम की सहायता से हम समझेंगे। मान लो हाइड्रोजन का ही ले लिया जाए, हाइड्रोजन का ही, तो एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल ये है और दूसरा ये H2 हो गया, इसी को बोलेंगे H2। तो अब देखेंगे जब इसे किसी भी प्लेट के साथ रख देते हैं, जो कि एक प्लेट हमारा पॉजिटिव होगा और दूसरी प्लेट हमारी निगेटिव अगर इस प्लेट के बीच में रखते हैं, ये हमारा प्लेट क्या है, निगेटिव, ये हमारा पॉजिटिव, ये हमारा पॉजिटिव और ये निगेटिव। तो जब ये पॉजिटिव और निगेटिव प्लेट के बीच में रखा जाता है, इसमें से जो पॉजिटिव होगा वो हमारा निगेटिव सेंटर ऑफ ग्रेविटी की तरफ अट्रैक्ट होगा, जो निगेटिव होगा वो पॉजिटिव की तरफ सेंटर ऑफ ग्रेविटी अट्रैक्ट होगा। मतलब ये कहा जा रहा है, ये कुछ इस प्रकार से दोनों मिलके स्ट्रक्चर बना लेते हैं। जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो इस साइड मूव कर जाते हैं और जो इसका न्यूक्लियस होगा वो इस साइड मूव कर जाएगा, क्योंकि इधर क्या पॉजिटिव प्लेट है, तो ये जब कॉन्साइड करेगा, यहाँ ध्यान समझिएगा, ये जब मिलके एक मॉलिक्यूल बनाएगा, हाइड्रोजन हाइड्रोजन एटम मिलके एक मॉलिक्यूल का जब निर्माण करेंगे, तो यहाँ पर देखेंगे जब मॉलिक्यूल बनेगा तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स जितने होंगे वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ चले जाते हैं, जो हमारे प्रोटॉन्स मतलब न्यूक्लियस वहां पर होते हैं वो हमारे निगेटिव की तरफ हो जाते हैं। बस इतना ही करना था। इसी प्रकार ऑक्सीजन का भी दिखा सकते हो। तो ये हमारा क्या कहलाता है, इंड्यूस्ड पोलराइजेशन। बात करें अगर ओरिएंटेशन पोलराइजेशन की, किसको किसको नहीं समझ में आया ओरिएंटेशन पोलराइजेशन? यार सिंपल मैटर है, मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन या फिर पोलराइजेशन किसे कहेंगे कि किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड को अप्लाई करके, इलेक्ट्रिक फील्ड को अप्लाई करके चार्जों को कुछ डिस्टेंस पर सेपरेट करने का प्रोसेस ही हमारा पोलराइजेशन कहलाता है। फिर हमने बात की इंड्यूस्ड पोलराइजेशन की, उसमें जो होता है centre of gravity of positive charge coincide with centre of gravity of negative charge. जो पॉजिटिव चार्ज होंगे वो निगेटिव चार्ज की तरफ अट्रैक्ट होंगे, जो निगेटिव चार्ज होगा वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ अट्रैक्ट होगा। बस और कुछ नहीं कहा जा रहा है। ओरिएंटेशन पोलराइजेशन में क्या बोला जाता है, इसमें लिखा गया है if molecules are molecules जो है permanent dipole, are permanent dipole. लेकिन इसमें जो मॉलिक्यूल्स लिए जा रहे थे वो क्या नॉन पोलर थे, इसमें परमानेंट डाइपोल के मॉलिक्यूल्स हैं। They are oriented towards, they are oriented towards, towards मतलब की तरफ, applied electric field, towards applied electric field. अभी हम समझाएंगे, सब समझ में आएगा, don't worry. Applied electric field, this is known as orientation polarization लिख सकते हो। This process is known as orientation polarization, ये प्रोसेस हमारा ओरिएंटेशन पोलराइजेशन कहलाता है। फॉर एग्जांपल के लिए अगर आप दिखाना चाहो, पहले इसमें समझो कहा क्या जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि अगर मॉलिक्यूल्स हमारे परमानेंट डाइपोल मॉलिक्यूल्स हैं, मतलब इसमें लिया जा रहा था हमारा नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स था, इसमें पोलर मॉलिक्यूल्स है, उसमें डाइपोल्स हैं, उसमें डाइपोल है अर्थात वो पोलर मॉलिक्यूल है। अगर पोलर मॉलिक्यूल है तो उस तरफ ओरिएंटेड होगा जिस तरफ हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई होता है। मतलब जिधर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया जाता है उसी तरफ ये ओरिएंटेड हो जाता है। ओरिएंटेड मतलब एक प्रकार से उसी तरफ होना, ओरिएंटेड मतलब एक प्रकार से उसी तरफ होना, उसी तरफ वो मूव करना, जिस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन जिधर होता है उसी तरफ ये ओरिएंटेड हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए समझना चाहें, मान लो कोई मेटल है, ये क्या है, कोई मेटल पीस, कोई मेटल पीस है। इसमें जो मॉलिक्यूल्स हैं वो किसमें है, मॉलिक्यूल्स जो है वो किसमें है, वो पोलराइजेशन फॉर्म में। मॉलिक्यूल्स जो है वो पोलराइजेशन फॉर्म में है, वो पोलराइजेशन फॉर्म में है, मतलब पॉजिटिव निगेटिव कोई फिक्स नहीं है, निगेटिव पॉजिटिव और positive negative, negative positive, negative positive, positive negative, कुछ इस प्रकार है। देख पा रहे हैं, कुछ मतलब एक प्रकार से सीधे रेखा में नहीं होते, कुछ ऐसे ही होते हैं। लेकिन अगर इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दिया जाए तो मान लो इसमें हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है जीरो। अगर इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया जाए तो जब इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया जाता है तब ये कुछ ऐसा व्यवहार करते हैं, देखना है ध्यान से। इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो इस डायरेक्शन में, जो इलेक्ट्रिक फील्ड दिया जा रहा है इस डायरेक्शन में मान लो अप्लाई हो रहा है, आप डायरेक्शन यहाँ पर दिखा दोगे, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन कुछ इस डायरेक्शन में है। जब ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में मूव होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में मूव होगा, हम जानते हैं कि करंट का फ्लो जो होता है वो पॉजिटिव डायरेक्शन की दिशा में ही होता है, निगेटिव के विपरीत दिशा में। तो जब हमारी इलेक्ट्रिसिटी इस साइड से इस साइड फ्लो हो रही है, मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो उत्पन्न हो रहा है इस साइड से इस साइड, इसका डायरेक्शन टूवर्ड्स इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा। ये जितने हैं टूवर्ड्स इलेक्ट्रिक फील्ड, तो ये पॉजिटिव वाले आगे आगे की तरफ और निगेटिव वाले पीछे की तरफ, कुछ ऐसे बन जाते हैं।
इधर सब पॉजिटिव आ जाते हैं और इधर हमारे निगेटिव। बात समझ पा रहे हो क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया गया। तो यही तो कहा जा रहा है, if molecules are permanent dipole they are oriented towards applied electric field. वो ओरिएंटेड हो जाते हैं towards applied electric field, electric field जिधर अप्लाई किया जाता है। अगर यही केस कुछ ऐसा रहा होता, कुछ ऐसा रहा होता कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन कुछ ऐसा रहा होता तो यही मॉलिक्यूल्स कुछ ऐसे ओरिएंटेड होते हैं, इधर हमारा पॉजिटिव हो जाता और इधर हमारा निगेटिव हो जाता। क्यों पॉजिटिव इधर क्यों हो रहा है? क्योंकि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है या फिर हम कहें करंट का डायरेक्शन होता है, वो पॉजिटिव डायरेक्शन की दिशा में होता है। ये पॉजिटिव, ठीक, नोट कर लीजिए। बात समझ में आ गई होगी कि आखिर में पोलराइजेशन किसे कहते हैं, induced polarisation and oriented polarisation किसे कहते हैं। अब हम बढ़ते हैं डेरिवेशंस की तरफ। बात समझ में आई, सबको क्लियर हुआ? बहुत अच्छे। तो इसके कहने का मतलब ये हुआ कुछ कि जो मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन होता है, मतलब PM equal to PI plus PO, ठीक, वैल्यू रखेंगे। इसके कहने का मतलब यही तो है, PM is equal to induced polarisation PI plus oriented polarisation PO। इसके कहने का मतलब यही तो है। तो अगर हम निकालेंगे, हम जानते हैं इंड्यूस्ड पोलराइजेशन की वैल्यू आती है 4/3 pi n alpha, pi n alpha. अब इसका डेरिवेशन आपसे नहीं पूछा जाने वाला, ना तो आपके सिलेबस में है कि इंड्यूस्ड पोलराइजेशन का कैसे इतना आया 4/3 पाई एन अल्फा। तो इसलिए आपसे मैं क्लियर बता रहा हूं, आप ये वैल्यू याद कर लीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम में ऐसा नहीं पूछा जाता। सिर्फ आपसे यही पूछा जाता है कि what do you mean by dipole moment and proof या फिर determine the dipole moment by temperature method, Ebert method और रिफ्रैक्टिव मेथड। तीनों में से चाहे जो एक मेथड पूछा जा सकता है या फिर दो मेथड पूछा जा सकता है, आपको वहां पर आंसर देना पड़ता है। तो ये वैल्यू होती है PI की 4/3 पाई एन अल्फा एंड PO की वैल्यू होती है प्लस ओरिएंटेड पोलराइजेशन की वैल्यू 4/3 pi n mu square by 3 kT, ये वैल्यू आती है। ठीक, इसको अगर हम थोड़ा सा और एक्सप्लेन करने की कोशिश करें तो इसको लिख सकते हैं 4/3 पाई एन अल्फा प्लस में इसमें लिखेंगे 4/3 pi n mu square upon 3 k into में 1/t, 1/t। ये रहा हमारा PM। Equation number इसे हम बना लेते हैं फर्स्ट। इस इक्वेशन को हम क्या बना लेते हैं, फर्स्ट। ठीक, जहां पर यहां पर देखेंगे कि अल्फा क्या है, म्यू क्या है, के क्या है, एन क्या है, टी क्या है, ये सब जान लेते हैं। ठीक, तो यहां पर हम मान सकते हैं ये तो अल्फा तो हमारा कांस्टेंट है, एक प्रकार का कांस्टेंट है, पाई भी हमारा कांस्टेंट, 4/3 भी एक कांस्टेंट। यहाँ पर मान लेंगे कि वेयर, ये इसे बनाएंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, तो इसे हम लिख देंगे क्वेश्चन फर्स्ट, वेयर जहां पर आप बता सकते हो n equal to क्या है, Avogadro number, Avogadro number, n हमारा एवोगैड्रो नंबर है जिसकी वैल्यू कितनी होती है 6.022, 6.022 का बुक 23 भी लिखती है, 23 इंटू 10 टू पावर 23, क्योंकि ये नंबर है एक प्रकार का तो इसकी कोई यूनिट हो नहीं सकती। ठीक, एंड बात करें हमारा यहाँ पर म्यू क्या है, dipole moment, mu is dipole moment, और के क्या है, Boltzmann constant, Boltzmann constant, Boltzmann constant की वैल्यू कितनी होती है 1.38 into 10 raise to power minus 23 kilogram metre square प्रति केल्विन सेकंड स्क्वायर। ठीक, और T equal to temperature आप रख सकते हो, आप T equal to क्या रख सकते हो, temperature, T is equal to any temperature. ठीक, क्योंकि यहां पर देख पा रहे हैं इसको हम एक कोई कांस्टेंट टर्म मान लेते हैं, इसको भी कोई कांस्टेंट टर्म हम मान लेते हैं। माना ऐसा हमने कि PM जो है इसके स्थान पे कोई कांस्टेंट टर्म हम मान लेते हैं A plus इसके स्थान पे मान लेते हैं हम B into में 1/T, equation number second. ऐसा हमने मान लिया, लेट आप मानने को तो कुछ भी मान सकते हो। जब हमने मान लिया तो A के स्थान पे इतना, B के स्थान पे इतना, हमने ऐसा क्यों माना, क्योंकि हमें चाहिए थी वैल्यू म्यू की निकालने के लिए। तो from equation first and second दिखा दिया, ऐसा कुछ होता नहीं है, हमने ऐसा माना है कंपेयर करने के लिए, इसके स्थान पे हमने कोई एक कांस्टेंट टर्म रखा है B। तो from equation first and second, first और सेकंड को कंपेयर कर दीजिए तो b की वैल्यू क्या निकलेगी इधर, b is equal to 4/3 pi n mu square upon 3 k, mu square upon 3k, इतनी वैल्यू निकलेगी। इसको और सॉल्व करें तो ये हो जाएगा हमारा 4 अपान 3 3 जा 9 पाई एन अपान के इंटू में म्यू स्क्वायर। ठीक, अगर हम इसको इस साइड भेजें तो ये वैल्यू हो जाएगी हमारी म्यू स्क्वायर की, म्यू स्क्वायर की ये वैल्यू इधर आएगी तो ये हो जाएगी हमारी 9 k divide by 4 pi n into में बी। एंड अगर हम म्यू की वैल्यू निकालिए यही तो होगा जी, 9 के ऊपर जाएगा, 4 पाई एन नीचे आ जाएगा, बी तो हमारा ऑलरेडी रहेगा ही। म्यू की वैल्यू निकाली तो हो जाएगा हमारा स्क्वायर रूट आप, क्योंकि म्यू का भी स्क्वायर रूट ले रहे हो, म्यू स्क्वायर का स्क्वायर रूट लोगे तो म्यू बचेगा, इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो 9 k divide by 4 pi n into में बी के स्थान पे स्क्वायर रूट ऑफ बी बचेगा। 9 को बाहर कर लेंगे तो हो जाएगा 3/2 square root of k upon pi n square root of b equal to mu. But यहीं पर बात फंस रही है बी की, बाकी सबकी वैल्यू पता है हमें, के की वैल्यू भी पता है, एन की भी वैल्यू पता है, पाई की वैल्यू 3.14 होता है तो हम वैल्यू रख के निकाल सकते थे, बट यहाँ पर बात फंस रही है बी की, बात फंस रही है बी की। तो हम कंपेरेबल ऐसा मानते हैं कि बी को हम 1/t से प्लेस कर सकते हैं। B can be placed by 1/t, जो बी टर्म है can be placed by 1/t, 1/t मतलब b को हमने 1/t के स्थान पे रखा, ऐसा रख सकते हैं अकॉर्डिंग टू this rule. तो हमने ऐसा मान लिया कि b के स्थान पे 1/t रख के हम इसको सॉल्व करेंगे तो आया क्या, 3/2 square root of k upon pi n into में square root of 1/t equal to mu. अगर आपको वहाँ पर किसी भी मतलब अगर हमें निकालना हो, मान लो कोई मॉलिक्यूल्स हो गया तो उसका टेम्परेचर कितना वहां पर दिया जा रहा है तो वहां वैल्यू रखेंगे केल्विन में। यहाँ पर बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की वैल्यू रखेंगे, पाई की वैल्यू रखेंगे, एवोगाड्रो नंबर की वैल्यू रखेंगे, म्यू की वैल्यू ऑलरेडी आप फाइंड कर सकते हैं। नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। इस प्रकार से आप इस वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं, म्यू की वैल्यू को। ये फार्मूला याद रखिएगा। बात आए कि ये जो डिटर्मिनेशन है टेम्परेचर मेथड, डाइपोल मोमेंट का और निकालने का टेम्परेचर मेथड है, ये किसके किसके लिए अप्लाई होता है, सबसे पहले ये समझ लेंगे। यहाँ पर लिख दें हम, वैसे जगह तो बहुत कम है लेकिन हम लिख देंगे, आप लोग समझने की कोशिश करना। ये किसके किसके लिए अप्लाई होता है। This method is applied for vapour और गैस। वेपर हम कहें या फिर गैस कहें, उसके लिए ये अप्लाई होता है। और उसके लिए भी अप्लाई नहीं होगा जिस रिएक्शन का, जिस मॉलिक्यूल का डिग्री ऑफ डिसोसिएशन टाइम के साथ चेंज हो रहा है तो उसके लिए भी अप्लाई नहीं होगा। लिख सकते हैं यहाँ पर कि this method अर्थात temperature method, this method is not applicable for that molecule, उस मॉलिक्यूल के लिए अप्लीकेबल नहीं होगा विच जिसका degree of dissociation, degree of dissociation जिसे हम बोलते हैं डीओडी, शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं DOD, degree of dissociation is change with time. अगर टाइम के साथ किसी भी मॉलिक्यूल का डिग्री ऑफ डिसोसिएशन चेंज हो रहा है तो उसके लिए टेम्परेचर मेथड आप नहीं अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा point, this method is applicable for, this method is applicable for, ये जो मेथड है किसके लिए अप्लाई होता है, this method is applicable for gas और वेपर, गैस गैसियस लिख सकते हैं और वेपर, वेपर स्टेट। अगर हमारा कोई भी मॉलिक्यूल गैसियस स्टेट में है या फिर वो वेपर स्टेट में है तब तो ये टेम्परेचर मेथड लागू होगा, अदरवाइज नहीं लागू होगा। एंड थर्ड ऑप्शन लिखेंगे और किसके लिए नहीं अप्लाई होता है, this method is not applicable for polar liquid, polar liquid के लिए भी अप्लाई नहीं होता, मतलब ऐसे लिक्विड जिसमें हमारे पोलर मॉलिक्यूल्स हो, पोलर लिक्विड के लिए भी अप्लाई नहीं होता। ड्यू टू किसके कारण, due to strong dipole dipole interaction. मतलब अगर डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन बहुत ज्यादा हो तो उसके लिए टेम्परेचर मेथड फेल हो जाता है। मतलब समझेंगे, अगर कोई भी मॉलिक्यूल है जिसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन टाइम के साथ चेंज हो जा रहा है उसके लिए भी ये नहीं अप्लाई होगा टेम्परेचर मेथड। एंड ये हमारा किसी पोलर लिक्विड के लिए भी नहीं अप्लाई होगा क्योंकि उसमें जो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होता है बहुत हाई होता है, इसके लिए उसके साथ नहीं अप्लाई होगा। एंड ये अप्लाई होगा सिर्फ किसके लिए, यदि हमारा कोई भी मॉलिक्यूल वेपर स्टेट में हो या फिर हम बोल सकते हैं गैसियस स्टेट में। सो इतना फटाफट से नोट डाउन कीजिए। अब हम चलते हैं दूसरा मेथड जो कि हमारा इबर्ट मेथड कहलाता है उसके बारे में चर्चा करते हैं। नोट डाउन कीजिए फटाफट से। क्लियर है यहां तक, समझ में आया सबको? बहुत अच्छे। इबर्ट मेथड पढ़ने से पहले आपको हम यही टेम्परेचर मेथड, अगर ये वाला आप न लगाना चाहो, ये वाला आप न लगाना चाहो, इसका अल्टरनेट मेथड आपको हम बता देते हैं। मतलब टेम्परेचर मेथड का ही टेम्परेचर मेथड का ही एक अल्टरनेट मेथड। अल्टरनेट मतलब समझते हो ना, अल्टरनेट मतलब समझते हो कि नहीं समझते हो? अल्टरनेट मतलब उसके स्थान पे कोई दूसरा अल्टरनेट हो। जैसे मान लो ये मार्कर हो गया, सपोज that ये मार्कर है या फिर ये पेन है, ये पेन है। अगर मान लो ये पेन भी ऐसा लिखता होता, इस पे कोई एक मार्कर दूसरा हम ले लें, तो ये इस मार्कर का अल्टरनेट ये पेन है, ठीक। क्योंकि ये भी अगर मान सपोज that ये मार्कर होता तो मार्कर क्या करता है, लिखता है। भाई अगर इस कंपनी का मार्कर आप नहीं यूज कर रहे हो तो इस कंपनी का मार्कर यूज करोगे, इस कंपनी का मार्कर यूज करोगे, मतलब वो दूसरा वाला जो मार्कर है उसका अल्टरनेट है, मतलब वो वाला मेथड ना यूज करके आप ये वाला मेथड यूज कर सकते हो। तो इसमें हम करते क्या है, इसमें हम मोलर पोलराइजेशन और टेम्परेचर मतलब रेसिप्रोकल ऑफ टेम्परेचर के बीच ग्राफ प्लॉट करते हैं। तो ग्राफ आप लोग प्लॉट कीजिएगा, ये रेसिप्रोकल ऑफ टेम्परेचर मतलब 1 upon T and polar molecule, sorry molecular polarization, polar molecule नहीं। अगर हम ग्राफ प्लॉट करें म्यू इक्वल टू 0 के लिए, मतलब म्यू इक्वल टू 0 कब होता है, mu equal to 0, mu equal to 0 किसके लिए होता है, नॉन पोलर मॉलिक्यूल के लिए, नॉन पोलर मॉलिक्यूल। जैसे कोई एग्जांपल बता सकते हो, कार्बन टेट्राक्लोराइड CCl4, कैसे जाने, कार्बन है, इसके आउटर मोस्ट सेल में 4 इलेक्ट्रॉन, ये एक Cl से जुड़ा है, एक Cl से जुड़ा है, एक Cl से जुड़ा है, एक Cl से जुड़ा है। इसमें कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है? कोई भी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है, मतलब लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की संख्या 0 है। अगर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की संख्या 0 तो मतलब वो उसका डायपोल मोमेंट भी 0, अर्थात वो नॉन पोलर होता है। ये हम अपने आपको ट्रिक में बता दिया है ऑलरेडी, अगर नहीं देखे हैं तो पिछला वीडियो जाकर देख लीजिए, उसमें हमने क्लियर समझाया एकदम बढ़िया से। अगर हमारा mu equal to 0 ना होकर के mu is greater than 0 हो, मतलब for polar molecule, polar molecule के लिए अगर हम बताएंगे इसके लिए क्या होता है, mu is greater than 0। देख पा रहे हैं ये 0 ऐसे है, चाहे इधर या इधर या इधर इधर कहीं भी ले रहे हैं, म्यू हमारा 0 हो रहा है। इसमें क्या कर रहा है, म्यू बढ़ रहा है, म्यू हमारा बढ़ रहा है, अर्थात 0 से ज्यादा है। 0 से ज्यादा होगा किसके लिए होगा, पोलर मॉलिक्यूल के लिए, पोलर मॉलिक्यूल के लिए। पोलर मॉलिक्यूल का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं आप, पोलर मॉलिक्यूल का एग्जाम्पल लेना चाहे तो ऑलरेडी ले सकते हैं।
तो अगर अब हम इसके बीच ग्राफ प्लाट करें, ग्राफ तो प्लाट कर लिए, सॉरी फार्मूला ऐड करें अब कैसे, इसका मान लो HCl ले लो, कोई सा भी पोलर मॉलिक्यूल हमने बहुत बताया है आपको, कोई सा भी एक एग्जांपल ले लो। इसको मान लो ये किससे एंगल बना रहा है, ये हमारा थीटा एंगल बना रहा है, ये हमारा थीटा एंगल बना रहा है, ठीक। तो हमने पाया क्या था कि molecular polarization PM is equal to A plus beta 1 upon T, यही था, B sorry 1 upon T, यही था। कहां से, from equation second equation से ये मिला था कि नहीं मिला था, सबको याद है कि PM equal to A plus B upon T। इसी प्रकार अगर हम देख लें सिमिलरली अगर हम निकालें PM1 के लिए तो ये हो जाएगा हमारा A1 plus B upon T1, होगा कि नहीं होगा? ये सही, ये को तो कांस्टेंट है, ये A1 नहीं होगा। एंड अगर हम निकालें PM2 equal to ये हो जाएगा हमारा A plus B upon T2, equation number third बना लेंगे, इक्वेशन नंबर फोर्थ बना लेंगे। समीकरण 3 और 4 से देखेंगे, हमें अगर A को हटाना हुआ तो हम क्या करेंगे, from equation third minus four, third को 4 से घटा देंगे, मतलब हमें मिलेगा क्या, PM1 minus PM2 is equal to, यह है हमारा A plus B upon T1 minus में A minus में B upon T2, ये इससे कट जाए, कटता नहीं हमेशा घटता है, तो ये बचे क्या हमारा B upon T1 minus B upon T2, B हमारा कॉमन हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा T1 T2, ये हो जाएगा हमारा T2 minus T1। अब देखिएगा PM1 minus PM2, ठीक, PM1 minus PM2। अब यहाँ से B की वैल्यू आप फाइंड कर सकते हो, ये B की वैल्यू आप फाइंड कर सकते हो, नहीं फाइंड कर सकते, बिल्कुल कर सकते हो। तो B की वैल्यू अगर आप निकालना चाहो तो ये क्या हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा, तो हो जाएगा हमारा T1 T2 divide by T2 minus T1, और ये हो जाएगा हमारा PM1 minus PM2। ये रहा, नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। वैल्यू समझ में आई, क्लियर हुआ, किसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं? चलिए, अगर आप मान लीजिए म्यू की वैल्यू आप निकालना चाहते थे तो बी की वैल्यू आप ऑलरेडी पिछले वीडियो में देखे थे, सॉरी पिछले वीडियो कर रहे हैं, इसके जस्ट पहले वाले में भी देखे थे, बी की वैल्यू क्या आई थी 4/3 पाई एन म्यू स्क्वायर अपॉन 3 के रख देंगे, क्या 4/3 pi n mu square upon 3K, यही तो मिला था बी की जगह पर। ये हो जाएगा हमारा T1 T2 divide by T2 minus T1, और ये हो जाएगा हमारा PM1 minus PM2। ये कब होगा, जब के लिए हमारा मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन दिया गया होगा तब के लिए लगाएंगे। हम म्यू की वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे, वैल्यू आएगी सेम, किसी के लिए भी अगर वैल्यू दी रहेगी, ये वैल्यू दी रहेगी, टेम्परेचर T1 T2 की भी वैल्यू दी रहेगी, तब ये वाला फार्मूला लगाएंगे। म्यू स्क्वायर वैल्यू अगर निकालेंगे तो ये हमारा 3K अपान, ये तो नीचे चला जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा 3/4, ठीक, इधर जाएगा 3 नीचे 4, एंड 3 3 जा 9 है ना, 9/4 लिखिए, 9/4, और ऊपर जो है वो नीचे चला जाएगा, मतलब पाई एन नीचे जाएगा, के ऊपर रहेगा, के अपान पाई एन, ठीक, और बचा क्या इतना हमारा T1 T2, T1 T2 divide by T2 minus T1, और ये हो जाएगा हमारा PM1 minus PM2, PM2। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है ये, बहुत बार पूछा गया है, और है तो एकदम सिंपल ही, कुछ है ही नहीं इसमें। तो म्यू की वैल्यू अगर हम फाइंड करें तो हो जाएगा हमारा 3/2 square root of k upon pi n, और ये हो जाएगा हमारा, ये टोटल स्क्वायर रूट होगा ना, total square root T1 T2 divide by T2 minus T1 PM1 minus PM2, ये वैल्यू निकलेगी। नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए फटाफट से। क्लियर हुआ, समझ में आया? बहुत बढ़िया। चलते हैं सेकंड नियम के तरफ। सेकंड रूल देखेंगे, इबर्ट मेथड। हैंड डालेंगे, इबर्ट मेथड। इबर्ट मेथड क्या कहता है? सबसे पहले ये समझाइए हमको कि अगर कोई भी मॉलिक्यूल सॉलिड स्टेट में है तो क्या उसमें ओरिएंटेशन हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, ओरिएंटेशन हो सकता है, बट अगर वो इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस किया गया है तो उसमें क्या पॉसिबल नहीं है, बताइए ध्यान से। Orientation is not possible, orientation is not possible, sorry हो नहीं सकता, ध्यान से समझिएगा। अगर वो सॉलिड स्टेट में, काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इसलिए हमने बोला, काफी बच्चे वहां पर कंफ्यूज होते हैं कि ओरिएंटेशन पॉसिबल हो रहा है या नहीं हो रहा है। हमेशा याद रखिए, अगर कोई भी मॉलिक्यूल सॉलिड स्टेट में है तो उसमें ओरिएंटेशन पॉसिबल नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ हमारा इंड्यूस्ड ही पॉसिबल होता है। तो लिख लेंगे यहां पर इफ, ये हमारा इबर्ट ने बताया था, if any molecule is in solid state, solid state, यदि कोई मॉलिक्यूल हमारा किस में है, सॉलिड स्टेट में है, अगर वो सॉलिड स्टेट में होगा तो लिख देखेंगे सॉलिड स्टेट, तो orientation of molecule, orientation polarization is not possible, not possible, मतलब वो सॉलिड स्टेट में है तो ओरिएंटेशन पोलराइजेशन पॉसिबल ही नहीं होगा। इसमें केवल और केवल इंड्यूस्ड पोलराइजेशन ही पॉसिबल होता है। इन this state, अर्थात सॉलिड स्टेट में बात किया जा रहा है कि induced polarization only induced polarization are possible. मतलब इस मेथड में, सॉरी इस स्टेट में, सॉलिड स्टेट में केवल और केवल हमारा इंड्यूस्ड पोलराइजेशन ही पॉसिबल होगा। मतलब इसके कहने का अनुसार कि अगर हमारा P of solid निकाल रहे हैं, P of solid निकाल रहे हैं, इसमें केवल और केवल P of आई के ही बराबर होगा। मतलब जितना हमारा इंड्यूस्ड पोलराइजेशन होगा वही उसका टोटल पोलराइजेशन होता है। इसे बना देंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। बट अगर हम बात कर रहे थे अभी इसके जस्ट पहले P of gas की, जिसे PM निकाले थे, तो वो P of I plus P of O के बराबर हुआ करता था, होता था कि नहीं? Induced polarization plus orientation polarization, अभी तक ऐसा था। लेकिन अब यहीं पर अगर हम from equation second minus first करें, from equation second minus first, second minus first करेंगे तो मिलेगा क्या हमको, P of gas minus P of solid is equal to, gas में सॉलिड घटाएंगे, गैस की वैल्यू क्या है, P of I plus P O minus P of I, ये इससे हटा, बचा क्या सिर्फ P of O, मतलब P of gas minus P of solid सॉलिड का पोलराइजेशन गैस में जब हटाएंगे तो पी ऑफ ओ बचा, पी ऑफ ओ की वैल्यू कितनी होती है 4/3 pi n mu square upon 3K। बोलो होती है कि नहीं होती? वैल्यू तो यही होती है 3K। ये हमारा आया P of gas minus P of solid. यहां से म्यू स्क्वायर की वैल्यू निकाल लो, म्यू स्क्वायर की वैल्यू, तो ये कितना आ जाएगा, इधर आएगा तो हो जाएगा 3 3 जा 9 डिवाइड बाई 4, पाई एन नीचे आएगा के ऊपर जाएगा, k upon pi n, k upon pi n। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, अच्छा लगने के लिए 9 k upon 4 pi n, 9 k upon 4 pi n, 9 k upon 4 pi n। And mu square की वैल्यू निकाल ही रहे हैं हम, तो ये हो जाएगा हमारा, इधर बचा क्या है P of gas minus P of solid, P of gas minus P of solid. तो अगर हम म्यू की वैल्यू निकालें तो इधर हो जाएगा हमारा 3/4 square root of k by pi n P of gas minus P of solid, P of gas minus P of solid. Note कर लीजिए। इस प्रकार हम म्यू की वैल्यू निकाल सकते हैं। नोट करिए फटाफट से, नोट करिए, नोट करिए। एक चीज़ और इसमें मिसिंग है क्या, एक चीज़ इसमें 3KT होता है ना, वो 3KT, वहाँ पर T नहीं लिखा हमने, 3KT, ये चीज़ ध्यान नहीं दिए, 3KT वहाँ पर KT बना लो, 9KT हो जाएगा, बस अब सही है। नोट कर लो, नोट कर लीजिए फटाफट से, समझ में आया, क्लियर। बात आती है थर्ड की, रिफ्रैक्टिविटी मेथड। थर्ड लिखेंगे रिफ्रैक्टिविटी मेथड। ये क्या होता है? इसके अनुसार बताया गया कि अगर किसी मालिक्यूल को हम इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस कर दें तो तीन प्रकार के ओरिएंटेशन, तीन प्रकार की पोलराइजेशन पॉसिबल होते हैं। ये बताया गया कि if any molecule placed in electric field, अगर हम किसी मॉलिक्यूल को किसके बीच में रख रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड में, placed in electric field comma there are three types of polarization, of polarization may occur. Three types of polarization may occur. मतलब यदि हम किसी भी मॉलिक्यूल को किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस करते हैं, मॉलिक्यूल को किसके बीच में प्लेस करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस करते हैं, तीन प्रकार के पोलराइजेशन मिलते हैं। कौन कौन से? फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक पोलराइजेशन, सेकंड, पहला तो हमारा इलेक्ट्रॉनिक पोलराइजेशन है, सेकंड कौन सा होगा, एटॉमिक पोलराइजेशन, एटॉमिक पोलराइजेशन, ठीक। एंड थर्ड आता है हमारा, थर्ड होता है हमारा ओरिएंटेशन पोलराइजेशन, इंड्यूस्ड इसमें नहीं मिलता है, orientation polarization, orientation polarization. Electronic polarization क्या होता है? जो इलेक्ट्रॉन्स हो गए वो डिस्टॉर्ट होंगे पॉजिटिव प्लेट पर, Electrons are distort at positive plate, मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ चले जाएंगे और न्यूट्रल हो जाएंगे। एटॉमिक पोलराइजेशन में क्या होता है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियाई या न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में क्या होते हैं, प्रोटॉन होते हैं। Nucleus are distort at negative plate, क्यों? क्योंकि इसमें प्रोटॉन होता है और ये पॉजिटिव चार्ज होता है, वो निगेटिव प्लेट पे जाकर डिस्टॉर्ट होगा, ठीक। और टूवर्ड्स लिख सकते हैं एट की जगह पर, यहाँ पर distorted towards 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 negative plate, negative plate, यहाँ पर भी towards positive plate, towards positive plate, ठीक। ओरिएंटेशन पोलराइजेशन क्या होता है इसे आप जानते हो। और इसे देखिए, इलेक्ट्रॉनिक पोलराइजेशन को हम यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे PE से, और एटॉमिक पोलराइजेशन को आप PA से, कई बुकों में P capital A लिखा गया, P capital A लिखा गया, उससे नहीं मतलब। ओरिएंटेशन पोलराइजेशन आप सभी जानते हो, PO equal to क्या होता है, 4/3 पाई एन इंटू में 4/3 पाई एन इंटू में ये अपान में KT था ऊपर म्यू स्क्वायर, यही तो था, म्यू स्क्वायर अपान 3 KT। ये था हमारा PO की वैल्यू। तो यहाँ पर तीन प्रकार के पोलराइजेशन मिल रहे हैं, मतलब अगर हम पोलराइजेशन टोटल की वैल्यू बात करें, टोटल पोलराइजेशन जो होने वाला है, hence total polarization PM is equal to क्या होगा हमारा, atomic polarization plus electronic polarization plus PO के बराबर होगा, PO के बराबर होगा, मतलब तीनों के सम के बराबर होगा, क्योंकि जब इलेक्ट्रिक फील्ड में रख रहे हैं तो तीन प्रकार की पोलराइजेशन मिल रहे हैं और तीनों का सम करेंगे तब जाकर हमारा टोटल पोलराइजेशन या मॉलिक्यूलर पोलराइजेशन निकलेगा। आगे देखेंगे इस मेथड में हम जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है उसको रिप्लेस कर देंगे, अर्थात उसकी जगह पर हम क्या लगाएंगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लगाएंगे, क्योंकि ये रिफ्रैक्टिव मेथड है। तो in this case, in this method, इस मेथड में जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होगा, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट मतलब इप्सिलॉन जिसे आप लिखते हो, are replaced by refractive index, refractive index, refractive index n square. जो इप्सिलॉन होगा वो एन स्क्वायर के द्वारा चेंज करें। डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ वेपर या ऑफ मॉलिक्यूल करके लिख सकते हैं इन वेपर स्टेट, तो हम डायरेक्ट लिख दिए हैं, कोई बात नहीं, ठीक। या लिखना चाहे तो आप लिख भी सकते हैं ऑफ वेपर या of gas, of gas are replaced by refractive index, मतलब ई की जगह हम क्या लिखेंगे, एन स्क्वायर, या एप्सिलॉन की जगह पर हम क्या लिखेंगे, n square. At a particular temperature, at a particular temperature, किसी पार्टिकुलर टेम्परेचर पर एप्सिलॉन की वैल्यू एन स्क्वायर के बराबर रखी जाए, पार्टिकुलर टेम्परेचर। मतलब इसके कहने का मतलब ये है, इंप्लाइज that, अगर हम समझाने की कोशिश करें, इसके कहने का ये मतलब जहां एप्सिलॉन होगा वहां पर रख दिया जाएगा एन स्क्वायर, जहां एप्सिलॉन होगा वहां पर रख दिया जाएगा एन स्क्वायर, ठीक। हम जानते हैं पीएम की वैल्यू क्या होती है, since molar polarization PM is equal to epsilon minus 1 divide by epsilon plus 2 into में m upon rho, where m क्या है, m is equal to molecular weight, Molecular weight, आप जो भी मॉलिक्यूल ले रहे हो उसका वेट है। And rho is density of that molecule, मतलब जो मॉलिक्यूल ले रहे हो उसका वेट है हमारा m, and rho is a density of that molecule, उस मॉलिक्यूल की डेंसिटी है। तो यहाँ पर PM equal to क्या हो गया हमारा epsilon minus 1 divide by epsilon plus 2 into में एम अपान रो। ये होता है, हम जानते हैं। तो लिखेंगे इसे क्वेश्चन नंबर बना लेंगे फर्स्ट, इसे बना लेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, इसको बना लेंगे फर्स्ट, इक्वेशन नंबर सेकेंड। तो यहाँ पर एक पॉइंट लिखेंगे, in refraction only, in refraction only electrons are affected, in refraction में only electrons are affected by wavelength, nuclei remains unaffected। मतलब जो न्यूक्लियस होता है वो अनअफेक्टेड होता है, उसमें न्यूक्लियस में कोई प्रभाव नहीं पड़ता। Nuclei remains unaffected। मतलब इसके कहने का मतलब जो है, रिफ्रैक्शन में सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन इफेक्ट होते हैं, न्यूक्लियस इफेक्ट नहीं होता है। प्रभाव पड़ता है सिर्फ इलेक्ट्रॉन का। तो जो पोलराइजेशन आप पीएम की वैल्यू है पीई की वैल्यू की जगह पर लिख सकते हैं, अर्थात हम लिख सकते हैं इंप्लाइज that PM को हम क्या लिख सकते हैं, PE is equal to, PM को हम क्या लिख सकते हैं, पी। इसे पीएम दिखाना एक प्रकार से सही नहीं होगा, सिर्फ पी दिखा दीजिए आप। पोलराइजेशन की वैल्यू यही होती है। देखिए पोलराइजेशन है क्या, पहले समझना। ये जो पोलराइजेशन है वो हो क्या रहा है रिफ्रैक्शन में, अगर न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन्स दो के दोनों अफेक्ट होते, दो के दोनों के बराबर होता। यहां पर ये जो हमारे न्यूक्लियस वाला अर्थात पीए एटॉमिक पोलराइजेशन, ये पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, अफेक्ट ही नहीं कर रहा, इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा, सिर्फ ई पर पड़ रहा है। तो हम पी की जगह क्या लिख सकते हैं, ई पी ई। तो क्या आ जाएगा हमारा epsilon minus 1 divide by epsilon plus 2 into में एम अपान रो। अदरवाइज इन दोनों के स्थान पे लिखा जाता, इन दोनों के स्थान पे लिखा जाता, बट सिर्फ और सिर्फ अब इसके स्थान पे लिखा जाता। टोटल हमारा पोलराइजेशन क्या हो जाएगा, तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट वहां से देखिएगा total polarisation PM is equal to ये PA plus में PE, P की जगह पर क्या लिखेंगे, इप्सिलॉन जगह क्या लिखोगे, n square minus 1 divide by n square plus 2 m upon rho plus PO की वैल्यू क्या होती है, ये देखो पहले से ही हमने दिखा दिया, ये 4/3 pi n mu square upon 3 kT, यही तो होती है 3 kT। Since PA is very small, since PA is very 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 small, very small, near about 5% of PE, मतलब ये जो होता है PE का लगभग लगभग सिर्फ 5% होता है, बहुत स्मॉल होता है PA, इसलिए वहां पर लिख देंगे 5%। तो PM की जो वैल्यू आएगी ये 5% होगी। 5% को हम 0.05 लिख सकते हैं क्योंकि परसेंट है, 5 into 1 upon 100 plus में, अरे ये तो है 5%, 5 इंटू परसेंट का मतलब 1 अपान 100 आएगा 0.05, ठीक, यही है। तो ये क्या हुआ हमारा n square minus 1 divide by n square plus 2 into में m अपान रो प्लस में 4/3 पाई एन इंटू में mu square by 3 kT। यह है PM की वैल्यू। यहाँ से म्यू की वैल्यू निकाल सकते हैं हम, सभी की वैल्यू पता होगी, वैल्यू रख के म्यू की वैल्यू यहाँ से हम निकाल सकेंगे। ठीक, ये क्या लिखा है समझ पा रहे हो, पाई है ये, पाई एन, पाई एन, नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। समझ में आया, क्लियर हुआ, किसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं, नोट कर लीजिए। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर यहाँ तक समझ में आ गया। अगर ना समझ में आया एक बार फिर से लेक्चर देख लेना। उम्मीद करते हैं सिंपल था, कुछ भी नहीं था, समझ में आ ही गया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो जो होगा हमारा, नेक्स्ट लेक्चर हमारा होने वाला है, जस्ट हम पढ़ेंगे बॉन्ड मोमेंट के बारे में, कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में, मतलब एक प्रकार से आप polar and non polar covalent bond पढ़ेंगे, फिर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के बारे में पढ़ेंगे। तो वो हमारा लास्ट वीडियो होगा, ठीक, वो हमारा क्या क्या होगा, लास्ट वीडियो होगा। नोट कर लीजिए फटाफट से। तो उम्मीद करते हैं आज के लेक्चर में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। आपको अगर पीडीएफ नोट्स पाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है, या फिर Telegram पे जाकर सर्च कर सकते हैं @unionclasses। Even किसी भी सोशल मीडिया पे आप @unionclasses follow कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then बढ़िया पढ़ाई करें, ऑल the very best.